हाय हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आज मैं गट्टे के पुलाव दिखा रही हूँ, देख लीजिए कितना बढ़िया और स्वादिष्ट है ये। और ये ठंडी के दिनों में तो गरम गरम खाने में बड़ा मज़ा आता है। और नेक्स्ट एक बाउल लीजिए, उसके अंदर एक कप बेसन और पिंच पिंच सॉल्ट और पिंच रेड मिर्च डाल के थोड़ा सा पानी डाल के, ज़्यादा मत डालिए, और इसी तरीके से एक गोला बना दीजिए। बस उसकी, उसके बाद इस तरीके से बना के रख लेना। और उसके बाद बर्तन लगाइए स्टोव के ऊपर और उसके अंदर पानी डाल के अच्छी तरह से उबाल आने दीजिए। पानी उबल गया है, इसके अंदर ये सारे जो बनाए वाले हैं ना इसमें डाल दीजिए। ये गट्टा बोलते हैं इसको। इसको तब तक उबालिए जब तक ऊपर वाइट फोम आ जाता है, झाग, और तब तक उबाल के रखना। और उसके बाद ठंडा करके निकाल के ठंडा कर दीजिए और इस तरीके से काट के रख लीजिए। cooker लीजिए और इसके अंदर टू टेबलस्पून ऑयल डालना। इसको थोड़ा सा गर्म होने देना। इसके अंदर ज़ीरा, इसको भी हल्का सा फ्राई होना चाहिए। और थ्री ग्रीन चिलीज़ और वन बिग ऑनियन, इसको हल्का भून लीजिए। और ये बाहर चिल्ड वेदर, ऐसे गर्म खाना खाने में कितना मज़ा आता है ना। और इसके अंदर अदरक लहसुन पेस्ट, इसको भी हल्का सा भून लेना। एक पुलाव के साथ एक कॉफ़ी भी पी लेंगे ना तो और बड़ा मज़ा आएगा। और हाफ कप मटर, ये हमेशा गर्मा गर्म ही खाना चाहिए। देखा कितना कलरफुल लग रहे हैं। और इसके अंदर हाफ स्पून हल्दी और एक गट्टा भी डाल दीजिए, इसको भी हल्का सा फ्राई कर लेना। देखने में कितना बढ़िया लग रहा है ना। और इसके अंदर वन स्पून रेड मिर्च स्वाद अनुसार और थोड़ा सा नमक डाल के हल्का सा फ्राई कर लेना। और गरम मसाला हाफ टेबल स्पून, ज़्यादा मत डालना गरम मसाला, थोड़ा सा हाफ टेबल स्पून बस सफिशिएंट। हरा धनिया और पुदीना भी डाले तो और भी स्वाद बनेगा। बस इसके अंदर राइस डाल दीजिए, टू कप्स राइस ली हूँ मैं। और नमक स्वाद अनुसार पानी डाल के अब इसको ढक्कन लगा के पाँच सीटी आने तक रख लीजिए। देखा हो गया है गर्मा गर्म ghatta pulao तैयार। वाह, देखा मुंह में पानी आ रहा है। गर्मा गर्म ghatta pulao आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए और ये ठंडी के दिनों में बड़ा मज़ा आता है। Okay friends, thank you.